गाइस कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच इस आईपीएल का जो फाइनल मैच खेला जाएगा मतलब गाइस KKR vs SRH के बीच जो आज का मैच होने वाला है, उसके बारे में गाइस मैं आपको इस वीडियो में डिटेल प्रिडिक्शन देने वाला हूँ। गाइस ये इस आईपीएल 2024 का सबसे बड़ा मैच है, क्योंकि जो भी टीम ये वाले मैच को विन करेगी, वो सीधा आईपीएल 2024 के टाइटल को विन कर जाएगी। और गाइज आपको बता दूँ, ये वाला मैच खेला जाएगा एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में। और इसी ग्राउंड पर गाइज अभी लास्ट मैच हुआ था राजस्थान रॉयल्स और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच। और उस वाले मैच में राजस्थान रॉयल्स को सेकंड इनिंग में रन बनाने में काफी ज्यादा पसीने आ गए। तो अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि आज के मैच का पिच भी लो स्कोरिंग रहेगा या हाई स्कोरिंग रहेगा, वो अपन इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ में गाइज आज के मैच में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग अगर आप खेल रहे हो तो आप कैसे विन कर सकते हो और कौन से प्लेयर्स को आज के मैच में आपको पिक करके चलना है, उसके बारे में भी अपन बात करेंगे। और साथ में गाइज इस मैच से रिलेटेड आपको सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक पूरा वॉच कर लेना, क्योंकि ए टू जेड सभी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। गाइज अपनी जो लास्ट मैच की प्रिडिक्शन थी ना, वो बिल्कुल सही गई। मैंने गाइज आपको बोला था राजस्थान रॉयल्स के दो मेन फास्ट बॉलर है, एक तो आवेश खान और एक ट्रेंट बोल्ट। इन दोनों को गाइज अपनी टीम में आप डेफिनेटली पिक कर लेना। तो मेरे कहने पर बहुत सारे लोगों ने आवेश खान और ट्रेंट बोल्ट को अपनी टीम में रखा था और उन सभी भाइयों ने काफी अच्छी विनिंग की। और साथ में गाइज आपको बता दूं, KKR vs SRH की जो आज के मैच की टीम प्रिडिक्शन जो है ना, इसमें गाइज मैं आपको कुछ प्लेयर बता रहा हूं, ये प्लेयर आज के मैच में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कौन कौन से प्लेयर्स है? पहला है guys Heinrich Klaasen. Heinrich Klaasen guys SRH के विकेट कीपर है और गाइज ये प्लेयर बहुत ही अच्छी बैटिंग कर रहा है। लास्ट मैच में भी इसने काफी अच्छी इनिंग खेली थी और इस वाले मैच के लिए भी इसका रोल इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो ये प्लेयर आपका पंट प्लेयर रहेगा। इसके अलावा श्रेयस अय्यर भी गाइज आज के मैच में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि केकेआर टीम के कप्तान है और इनका रिकॉर्ड जो है ना एसआरएच के अगेंस्ट वो काफी ज्यादा बेटर है। और इसके अलावा गाइज जो तीसरे प्लेयर है वो है सुनील नारायण। अब सुनील नारायण के बारे में बता दूं गाइज, ये चेन्नई वाला जो ये ग्राउंड है ना एम ए चिदम्बरम स्टेडियम, यहाँ पे सुनील नारायण अपनी बैटिंग से ज्यादा बॉलिंग काफी अच्छी कराता है। तो गाइज अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि अगर अपन आज के मैच में इन तीन प्लेयर्स को अपनी टीम में रख लेते हैं तो बाकी के आठ प्लेयर गाइज कौन से होने वाले हैं, वो गाइज अपन इस वीडियो में देखने वाले हैं।
इसके अलावा गाइज आपसे रिक्वेस्ट करूंगा गाइज, जो भी भाई इस वीडियो को देख रहा है वो इस वीडियो को पक्का से लाइक कर देना, क्योंकि इस वीडियो पे लाइक का टारगेट है गाइज बीस हजार लाइक्स का। अब गाइज हाई प्रेशर वाला मैच है, हाई वोल्टेज मैच है और इस मैच में वही प्लेयर्स अपन पिक करेंगे जो प्रेशर को अच्छा हैंडल कर सकते हैं। बट गाइज उसके लिए आपको इस लाइक को टारगेट जो है वो पक्का से कंप्लीट कराना है। और साथ में आपको बता दूं, जो भी भाई इस वीडियो पे लाइक करेगा, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करेगा और साथ में इस पूरे वीडियो को पूरा वॉच करेगा, वो भाई यहाँ पे गाइस दस हजार रुपए विन कर सकता है। मतलब कुछ नहीं करना, आपको वीडियो को लाइक करना है, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको जाके दबाना है और कंप्लीट वीडियो वॉच करना है। तो लाइक करने पर आपका भाई भी खुश होगा और आप भी गिव अवे विन कर सकते हैं। इसलिए पक्का से लाइक करना, पक्का से सब्सक्राइब करना और कंप्लीट वीडियो गाइज आपको लास्ट तक देखना है। अब गाइस कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद का जो आज ये बड़ा फाइनल है, इसमें क्या प्लेइंग इलेवन रह सकती है KKR vs SRH की, वो अपन एक बार देखते हैं। कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से देखिए आर गुरबाज के साथ आएंगे सुनील नारायण ओपन करने। फिलिप साल्ट क्योंकि जा चुके हैं उनकी जगह गुरबाज ओपन करेंगे। इसके बाद वेंकटेश अय्यर नंबर तीन पे खेलेगा, चार पे श्रेयस अय्यर, फिर रिंकू सिंह, फिर Russell, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Vaibhav Arora, Harshit Rana और वरुण चक्रवर्ती। तो केकेआर मुझे नहीं लगता गाइस इस वाले मैच में कोई बदलाव करेगा। अगर कोई चेंज करता है तो मैं आपको जरूर बता दूंगा। बट गाइस यहाँ पे जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन चल रहा है ना बहुत सारे लोगों के दिमाग में, वो ये चल रहा है कि भाई वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह और गुरबाज, इन चार में से आज के मैच में किसको पिक करके चलना है, बड़ा कंफ्यूजिंग वाला मामला है। और साथ में कंफ्यूजन है कि भाई बॉलिंग सेक्शन में स्टार्क, वैभव अरोरा, हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती, इतने सारे पिक है, तो इनमें से आज के मैच के लिए कौन बेस्ट होगा। तो गाइज मैं आपको बताऊंगा कि भाई इस वाले वेन्यू पर और सामने वाली टीम के अगेंस्ट कौन सा बॉलर अच्छा करता है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अपन पिक करने वाले हैं। इसके अलावा एसआरएच की तरफ से ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा आएंगे गाइज ओपन करने, दोनों शानदार हिटर है और अभिषेक शर्मा ने तो लास्ट मैच में बॉलिंग से भी काफी इंप्रेस किया और विकेट निकाल के दिए। इसके अलावा नंबर तीन पे राहुल त्रिपाठी, एडन मकराम को गई लास्ट मैच में मौका मिला बट पहली बॉल पे आउट हो गया। इसके बाद Klaasen, Nitish Reddy, Abdul Samad, Shahbaz Ahmed, Pat Cummins, Jaydev Unadkat, Bhuvneshwar Kumar और नटराजन। अब इस वाली टीम में भी क्या है, शाहबाज अहमद गाइस कई टाइम से खामोश बैठा था पर लास्ट मैच में इसने भी इंपैक्टफुल बॉलिंग कराई। तो यहां पर भी गाइस कौन कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो एसआरएच की तरफ से आज के मैच की ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वो अपन देखेंगे। और साथ में गाइस आपको KKR vs SRH के बीच गाइस जब भी मैच होता है ना, तब कौन कौन से प्लेयर परफॉर्मेंस देते हैं, मतलब उनका हेड टू हेड स्टैट्स क्या है वो अपन देखने वाले हैं। साथ में आपको बताऊंगा एम ए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में कौन से प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है उसके बारे में आपको बताने वाला हूं, मतलब वेन्यू स्टैट। और आज के मैच में कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन भी आपको बहुत ध्यान से करना होगा क्योंकि बहुत सारे ऑप्शन है। तो आज के मैच के लिए कौन बेस्ट होगा वो भी आपको बताने वाला हूं और स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम भी देने वाला हूं, इसलिए आप कंप्लीट वीडियो देखिएगा, कहीं भी स्किप आपको नहीं करना है। और ये जो लाइक का टारगेट है वो आपको कंप्लीट कराना है और यूट्यूब चैनल को पक्का से सब्सक्राइब कर लेना है, नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जरूर से आपको दबा देना है। अब गाइस कोलकाता नाइट राइडर्स और सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से आज के मैच में जो बॉलर्स है वो कौन से ऐसे बॉलर्स है जो डेथ में बॉलिंग करेंगे या कंप्लीट ओवर्स डालने वाले। अगर केकेआर की मैं बात करूं तो मिशेल स्टार्क, हर्षित राणा, सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती, ये मुझे लग रहा है इनके ये मेन बॉलर्स है और ये अपने कोटे के पूरे चार ओवर करने वाले हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और जो बाकी के रिमेनिंग ओवर है ना वो वैभव अरोरा और रसेल डाल सकता है। और इसके अलावा जो दैत की बॉलिंग है पंद्रह से बीस ओवर्स वाली, वो मुझे लग रहा है हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती और मिशेल स्टार्क करने वाला है, क्योंकि स्टार्क ने भी लास्ट मैच में काफी अच्छी बॉलिंग कराई थी और अच्छे खासे विकेट निकाले थे। इसके अलावा एसआरएच की तरफ से बात करें तो भुवनेश्वर कुमार, पैट कमिंस और नटराजन, ये मुझे लग रहा है ये तीनों आज के मैच में भी कंप्लीट ओवर डाल सकते हैं। और बाकी के जो ओवर्स है ना उसमें बहुत सारे ऑप्शन हो गए हैं, क्योंकि अभिषेक शर्मा ने बॉलिंग करके लास्ट मैच में विकेट निकाले, शाहबाज अहमद ने विकेट निकाले, इसके अलावा एडन मकराम से भी गई एक आध ओवर कराया गया और जयदेव उनादकट। तो एसआरएच के पास कहीं ना कहीं बॉलिंग के ऑप्शन ज्यादा है। और जो दैत की बॉलिंग है वो करेंगे पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार और नटराजन। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई इतने सारे बॉलर्स आज के मैच में है, बट आज के मैच के लिए कौन बेस्ट होगा। तो गाइस देखिए आज के मैच में आपको जो प्लेयर्स पिक करने हैं ना उसमें ये जरूर देखना है कि कौन सा प्लेयर प्रेशर को अच्छे से हैंडल कर सकता है, क्योंकि फाइनल का प्रेशर बहुत ज्यादा हाई रहता है। इसके अलावा गाइस आपको बता दूं सनराइजर्स हैदराबाद के दो प्लेयर ऐसे हैं जो खास तौर से जब केकेआर के अगेंस्ट खेलते हैं ना तब बहुत अच्छा करते हैं। तो अगर आप आज के मैच में एसएल या जीएल खेल रहे हो तो उन दो प्लेयर्स को पक्का से रख लेना, अदरवाइज शायद आपकी विनिंग मिस हो जाए। तो वो दो प्लेयर कौन है वो भी अपन आगे देखने वाले हैं और साथ में आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम भी मैं देने वाला हूं, इसलिए पक्का से पूरा वीडियो वॉच करिएगा, कहीं भी स्किप मत करना। अब गाइस एम ए चिदम्बरम स्टेडियम अगर चेन्नई की मैं अगर पिच रिपोर्ट की बात करूं, देखिए गाइस जो लास्ट मैच हुआ था ना इस वाले वेन्यू पर, उस वाले मैच में आपने देखा था ड्यू बिल्कुल भी नहीं पड़ी थी और इस वजह से राजस्थान रॉयल्स स्कोर को चेस नहीं कर पाया, क्योंकि अच्छा खासा स्पिन भी हुआ था बॉल और फास्ट बॉलर्स को भी मदद मिली थी। और इसके अलावा गाइस यहाँ पे मैं वेन्यू स्टैट्स की बात करूं तो इस वाले वेन्यू पर गाइज अभी तक टोटल 138 मैच हो चुके हैं, जिसमें से जिस टीम ने पहले बैटिंग की है उसने 72, जिसने सेकंड बैटिंग किया उसने 64 और एवरेज स्कोर आप देखते हो तो 180 का है। तो यहाँ पर गाइज मुझे लग रहा है जो भी टीम पहले बैट करेगी ना, अगर वो 180 प्लस बना देती है तो वो उसको डिफेंड कर सकती है, क्योंकि सेकंड इनिंग में रन बनाना उतना आसान होगा नहीं। इसके अलावा गाइज मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसको गाइज आप पक्का से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस के बाद की जो फाइनल टीम है ना आज के मैच की भी, अगर उसमें मैं अभी जो दिखाऊंगा उसमें एक दो चेंज भी हो जाते हैं ना, तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे ही दूंगा। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट सेक्शन में मैंने टॉप पे लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम चैनल का, क्लिक करके पक्का से ज्वाइन कर लेना मेरे भाई, फ्री में ज्वाइन होता है, कोई चार्ज नहीं है, तो पक्का से आ जाना Telegram channel Sure Expert Support पे। अब देखिए गाइस इस वाले वेन्यू पर जो लास्ट तीन मैच खेले गए ना, उनमें कैसा कैसा स्कोर बना। एक मैच हुआ था गाइस 1 मई 2024 को, मैच था चेन्नई सुपर किंग्स और पंजाब किंग्स के बीच। चेन्नई ने गाइस यहाँ पे पहले बैट किया, एक सौ बासठ बनाए थे, पंजाब किंग्स ने एक सौ तिरसठ बना के मैच को विन कर लिया था। इस वाले मैच में फास्ट बॉलर को 5 विकेट मिले थे, स्पिनर्स को 4 विकेट मिले। इसके बाद गाइस यहाँ पे 12 मई 2024 को मैच हुआ, मैच था राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच। राजस्थान ने 141 बनाए, चेन्नई 145 बना के मैच को विन कर गया। इस वाले मैच में पेसर्स को 6, स्पिनर्स को 3 विकेट मिले। और इसके बाद गाइस अभी लास्ट मैच यहाँ पे क्वालिफायर का 2 मैच खेला गया, जो कि 24 मई को खेला गया था, सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स के बीच। एसआरएच ने पहले बैट करके गाइस 175 बनाए थे, पर राजस्थान रॉयल्स को ये भी बनाने में पसीने आ गए और एक सौ उनतालीस रन पे ही रन ही बना पाई। और इस वाले मैच में सबसे ज्यादा सरप्राइज किया सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स ने विकेट निकाले, खास तौर से शाहबाज अहमद ने। और इस वाले मैच में पेसर्स को 10 विकेट मिले, स्पिनर्स को 5। तो गाइज ये वाला पिच उतना आसान पिच नहीं है जहां पे आप आओ और चौके छक्के इजीली लगा दो, यहाँ पे रन बनाने के लिए फाइट करना पड़ता है अच्छा खासा। इसके अलावा गाइज आज के मैच में ना कुछ क्वालिटी स्पिनर्स है, उनमें से आपको कौन से को पिक करना है, क्योंकि सनराइजर्स हैदराबाद के पास चाहे उतने अच्छे स्पिनर नहीं हो, बट कहीं ना कहीं केकेआर के पास वरुण चक्रवर्ती, सुनील नारायण जैसे बढ़िया स्पिनर है, और एसआरएच के पास भी कहीं ना कहीं शाहबाज अहमद जैसा जो स्पिनर है वो फॉर्म में आ चुका है। तो आज के मैच में क्या इन तीनों को पिक करना है या नहीं करना है वो अपन देखने वाले हैं। और आज के मैच में एक प्लेयर और है जिसको बहुत सारे लोगों ने पिक कर रखा है, बट वो शायद आज के मैच में अच्छा ना करे, वो भी गाइस मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए कंप्लीट वीडियो देखिएगा, कहीं भी स्किप मत करना है, क्योंकि फाइनल मैच है और फाइनल मैच में भाई का जो वीडियो होता है वो हमेशा शानदार रहा है, इसलिए कंप्लीट वीडियो आपको देखना है।
इसके अलावा गाइस KKR vs SRH का आईपीएल 2024 का फाइनल मैच हो और My11Circle ऐप पे आपको ऑफर ना मिले ऐसा हो ही नहीं सकता। देखिए गाइस My11Circle एप्लीकेशन पे भी आज के मैच में एक बड़ी ग्रैंड लीग लगी हुई है और जिसमें रैंक वन पर ये एक करोड़ का कैश प्राइस दे रहे हैं और उसकी एंट्री फीस है गाइस फोर्टी नाइन रुपीज। तो अगर आप मान लो मेरा वीडियो नहीं देख रहे होते और आप डायरेक्टली My11Circle ऐप की ग्रैंड लीग को ज्वाइन करते तो आपको एक टीम के फोर्टी नाइन रुपीज देने पड़ते और अगर आप पांच टीम के साथ ज्वाइन करते तो आपके अप्रॉक्स दो सौ पचास रुपए लगते। बट गाइज आप मेरा वीडियो देख रहे हो उस कारण से आपको एक स्पेशल ऑफर मिल रहा है। ऑफर क्या है गाइज, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में comment सेक्शन में आपको टॉप पे पिन किया हुआ लिंक दिखेगा My11Circle ऐप का। जैसे ही आप उस लिंक से जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो और डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर अंदर आप मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करते हो तो जो 49 की मेगा है ना गाइज वो आपको मिल जाएगी एक रुपए की। और इसमें भी गाइज पांच टीम का मौका है, मतलब आपके केवल पांच रुपए लगेंगे और पांच रुपए में आप पांच टीम के साथ मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो जिसपे रैंक वन पे गाइज एक करोड़ का कैश प्राइज है। और मैं तो कहता हूँ गाइज रैंक वन नहीं भी आई ना, टॉप दस हजार में भी आए तो भी आपका जितना अमाउंट लगा है उससे तो ज्यादा ही आ जाएगा। और गाइज ये वाला जो ऑफर है ना वो नए यूजर्स के लिए, तो अगर आपने पहले से ऐप को डाउनलोड कर रखा है तो परेशान मत होना, अपने फ्रेंड रिलेटिव्स उनका मोबाइल लीजिए, उससे रजिस्टर करके गाइज इस ऑफर का फायदा उठा लेना है, क्योंकि इस वाले मैच की जो मेगा ग्रैंड लीग है ना वो गाइज जबरदस्त होने वाली है। तो पक्का से My11Circle के इस ऑफर का सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है, फायदा उठा ले। और गाइज जब आप यहाँ पे अपना पहला डिपॉजिट करो ना, चाहे वो मेगा ग्रैंड लीग के लिए हो या कोई भी रीजन के लिए हो, तो पहले डिपॉजिट के टाइम पर मेरा जो कोड है ना वो जरूर डाल देना। कोड क्या है गाइज, एक्सपर्ट तेईस, E X P E R T तेईस, एक्सपर्ट तेईस गाइज। जैसे ही आप कोड डालोगे, आपने जितना अमाउंट डिपॉजिट किया है ना यहाँ पे अपना पहला, उसका ट्वेंटी परसेंट आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा। मान लो आपने किया दो सौ का डिपॉजिट तो दो सौ चालीस, पांच सौ किया तो छह सौ, हजार किया तो बारह सौ। तो गाइज एक रुपए में जाके मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन करनी है और साथ में जब अपना पहला डिपॉजिट मारो तब एक्सपर्ट तेईस कोड डालना है, ताकि आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, ना कि बोनस। तो पक्का से फायदा उठा लेना गाइज, ऐसे ऑफर अब नहीं मिलेंगे। आईपीएल का लास्ट मैच है और ये आखिरी मौका है आपके पास, तो फायदा पक्का से उठा लेना जिन्होंने अभी तक नहीं उठाया। और एक करोड़ का कैश प्राइज है, पंद्रह सौ रुपए का बोनस है। और साथ में जो भी भाई मेरा वीडियो देख रहा है उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, Sure Expert Support YouTube channel को पक्का से आप सब्सक्राइब कर लेना। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, जाके दबा देना, बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं या जब भी लाइव स्ट्रीमिंग करूं आपके पास नोटिफिकेशन आए, अदरवाइज नहीं आएगा। और साथ में गाइस इस आईपीएल के बाद अब वर्ल्ड कप आ रहा है, तो इसलिए पक्का से सब्सक्राइब करके रखना। और इस Telegram channel Sure Expert Support को भी पक्का ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में और comment के लिंक से।
But guys My11Circle app पे थोड़ा सा है ना वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, सबल के खेले। अब गाइस सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई आज के मैच के बेस्ट 11 कौन से होने वाले हैं। तो एक एक करके हर प्लेयर का रिकॉर्ड मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से वीडियो देखिएगा, कहीं इधर उधर स्किप नहीं करना। और अभी भी लाइक नहीं मारा है तो पक्का से लाइक कर देना, जैसे आप लाइक करते जाओगे अपन उस टारगेट तक कंफर्म पहुंचेंगे। तो सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में कोलकाता नाइट राइडर्स की तरफ से दिखेंगे गुरबाज, जो कि ओपन करने वाला है। गुरबाज का एसआरएच के अगेंस्ट अगर आप रिकॉर्ड देखोगे तो उतना अच्छा है नहीं। एसआरएच के अगेंस्ट इसने तीन मैच खेले, केवल तेईस रन बनाए। लास्ट तीन मैचों में बनाए तेईस तीन जीरो। तो थोड़ा सा गुरबाज का फॉर्म है ना एसआरएच के अगेंस्ट उतना अच्छा रहता नहीं। इसके अलावा क्लासन जो कि नंबर पांच पे खेलेगा, इसको मैंने अपनी पंट प्लेयर की लिस्ट में भी डाला था। रीजन क्या है, जब ये केकेआर के अगेंस्ट खेलता है ना इसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहता है। केकेआर के अगेंस्ट पांच मैच एक सौ पैंसठ रन पचपन का एवरेज है। और इसके अलावा इस मैदान पे जहां पे आज का मैच खेला जाएगा, इस मैदान पे भी तीन मैच खेले, सत्तासी रन बनाए। और अभी रिसेंटली हाई प्रेशर वाले मैच में भी इसने पचास रन बनाए थे, उससे पहले बत्तीस, उससे पहले बयालीस। तो हेनरिच क्लासन तो गाइस आज के मैच का डिफॉल्ट पिक है, इसको तो आपको ड्रॉप करने का सवाल बनता ही नहीं है, इसको तो पक्का से रख लेना। बट आज के मैच में गाइस आप गुरबाज को भी रख सकते हो, क्योंकि ये भी एक अच्छी शुरुआत दे सकता है। तो गुरबाज का वैसे रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट मुझे लग रहा है अच्छा कर सकता है स्टार्टिंग ओवर्स। तो दोनों आपके लिए बढ़िया पिक है आज के मैच के लिए। इसके बाद गाइस बात आती है बैटिंग सेक्शन की। अब बैटिंग सेक्शन में गाइस केकेआर की टीम में ना बड़ा कंफ्यूजन रहता है, और शुरू से रहा है कि श्रेयस को रखे, वेंकटेश को रखे, रिंकू सिंह को रखे, किसको रखना चाहिए। तो सबसे पहले श्रेयस अय्यर की बात कर लेते हैं, जिसको मैंने अपनी पंट प्लेयर के लिस्ट में भी डाला हुआ था, क्योंकि केकेआर टीम के कप्तान है, नंबर चार पे खेलने वाले। लास्ट मैच में काफी अच्छी बैटिंग की थी, अट्ठावन बनाए थे, बहुत अटैकिंग। और इसके अलावा इस मैदान पे भी आप देखिए तीन मैच खेले, पचासी रन बनाए। तो इस मैदान पे कहीं ना कहीं एवरेज आप देखिए तीस के आसपास का है। और सामने वाली टीम एसआरएच के अगेंस्ट भी आप देखिए सैंतीस का एवरेज है। तो श्रेयस अय्यर तो मेरे हिसाब से आपकी टीम में होना चाहिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट प्लेयर है। वहीं वेंकटेश अय्यर की बात करूं, ये भी गाइस शानदार फॉर्म में चल रहा है, लेफ्ट हैंडेड बैटर है, नंबर तीन पे खेलने वाला है। बट इसका रिकॉर्ड थोड़ा सा आपको बता दूं, इस मैदान पे उतना अच्छा है नहीं, दो मैच खेले केवल बारह रन बनाए। और एसआरएच के अगेंस्ट ये भी थोड़ा सा स्ट्रगल करता है, सात मैच में केवल छियानवे रन बनाए सोलह के एवरेज से। बट लास्ट दो मैचों की जो फॉर्म है ना वो अच्छी है, इक्यावन बयालीस।
तो वेंकटेश अय्यर का वही हाल है जैसा गुरबाज का है, दोनों की करंट फॉर्म काफी बेटर है, बट थोड़ा सा रिकॉर्ड क्या रहता है एसआरएच के अगेंस्ट उतना अच्छा नहीं है। और इसके अलावा आते हैं रिंकू सिंह, और रिंकू सिंह आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे नंबर पांच पे, और सनराइजर्स हैदराबाद के अगेंस्ट रिंकू सिंह काफी अच्छा करता है, तो आज के मैच का ट्रम्प पिक बन सकता है ग्रैंड लीग में, आप जरूर ट्राई कर सकते हो। अगर केकेआर पहले बैट करता है तो कहीं ना कहीं रिंकू सिंह बेटर है, क्योंकि एसआरएच के अगेंस्ट आप देखिए पांच मैच एक सौ बासठ रन चालीस का एवरेज, इस मैदान पे तीन मैच खेले पैंसठ रन और लास्ट तीन मैचों में बनाए बीस सोलह नौ, तो कहीं ना कहीं फॉर्म खराब। तो गाइस मैं अगर बैटिंग सेक्शन को अगर रैंकिंग वाइज बांटूं तो मेरे हिसाब से सबसे बढ़िया पिक तो है श्रेयस अय्यर आज के मैच के लिए। इसके बाद आते हैं रिंकू सिंह और इसके बाद आते हैं वेंकटेश अय्यर। अब मैंने गाइज आज के मैच के लिए आप लोगों के लिए दो टीम बनाई है, दोनों में आपको दिखा दूंगा इन तीनों प्लेयर्स को कैसे यूज करना है, इसलिए वो टीम आप पक्का से देख लेना, काफी इंपॉर्टेंट टीम है। इसके अलावा गाइज यहाँ पे बात करें सनराइजर्स हैदराबाद की बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ पे गाइज अब मैं बैटिंग सेक्शन नहीं बोलूंगा, ऑलराउंडर सेक्शन बोलूंगा, क्योंकि अभिषेक शर्मा ने शानदार बॉलिंग की थी लास्ट मैच में, बैटिंग से पॉइंट नहीं दिए थे बट बॉलिंग से विकेट निकाले थे। और अभिषेक शर्मा ओपन करेगा, लास्ट मैच में बारह रन प्लस दो विकेट, उससे पहले तीन छियासठ, इस मैदान पे अब तक चार विकेट ले जा चुका है, केकेआर के अगेंस्ट उन्नीस का एवरेज है। तो अभिषेक शर्मा को जो लोग एज ए बैट्समैन रखना चाह रहे थे अब सब इसको टीम में रखेंगे, क्योंकि बॉलिंग का भी बैकअप दे रहा है। इसके अलावा ट्रेविस हेड ओपन करेगा, लेफ्ट हैंडेड बैटर है, लास्ट मैच में इसने चौंतीस रन बनाए थे और सामने वाली केकेआर के अगेंस्ट दो मैच खेले इसने सेवेंटी फाइव रन बनाए। और ट्रेविस हेड हमेशा जब बड़ा मैच होता है ना प्रेशर वाला, वहां पे ज्यादातर मैचों में अच्छा करता है। इसके अलावा अब्दुल सामद, ये गाइज अच्छा नहीं कर रहा, लास्ट तीन मैच में जीरो सोलह ग्यारह, इस मैदान पे पांच मैच में केवल पैंतालीस रन बनाए नौ के एवरेज से। तो अब्दुल सामद का ये वाला जो सीजन है ना वो उतना अच्छा जा नहीं रहा। राहुल त्रिपाठी तो गाइस क्या निखर के आ रहा है, नंबर तीन का बैटर है, जबरदस्त फॉर्म में चल चुका है। मतलब एसआरएच के लिए सबसे अच्छी बात है कि राहुल त्रिपाठी की सही टाइम पे फॉर्म आ गई और लास्ट तीन मैचों में सैंतीस पचपन तैंतीस, इस मैदान पे तीस का एवरेज है और केकेआर के अगेंस्ट पैंतीस का एवरेज है। एडन मकराम नंबर चार पे खेलेगा। अगर गाइस ये आज का मैच खेलता है तो रिंकू सिंह की जैसे ये दूसरा ट्रम्प पिक बन सकता है आज के मैच में, क्योंकि मकराम का भी रिकॉर्ड केकेआर के अगेंस्ट बहुत अच्छा है। केकेआर के अगेंस्ट छह मैच दो सौ सत्ताईस रन पैंतालीस का एवरेज है। तो एडन मकराम भी आज की ग्रैंड लीग का एक ट्रम्प पिक है, तो आप जरूर इसको लेके चल सकते हो, अपनी जीएल में यूटिलाइज कर सकते हो। आज के मैच के लिए एक बेटर पिक हो सकता है। अब सबसे बड़ा प्रश्न उठता है कि भाई इनमें से किसको रखे। देखिए गाइस मैं आपको बता दूं, ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, राहुल त्रिपाठी, ये तीन तो मेरे अकॉर्डिंग आज के मैच में रखने चाहिए आपको, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। और अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो एडन मकराम को यूज कर सकते हो जीएल में, जीएल के लिए एक बेटर पिक हो सकता है एडन मकराम।
इसके बाद गाइस बात आती है ऑलराउंडर सेक्शन की। ऑलराउंडर सेक्शन में केकेआर के वर्ल्ड के दो बेस्ट ऑलराउंडर है केकेआर के पास, एक तो है सुनील नारायण और एक है रसेल। सुनील नारायण को गाइस मैंने अपनी पंट प्लेयर की लिस्ट में भी डाला था। रीजन आपको बता दूं, एज ए बैट्समैन नहीं एज ए बॉलर, क्योंकि सुनील नारायण इस वाले मैदान पे अपनी बॉलिंग से 10 मैचों में गाइस 14 विकेट निकाल चुका है और एसआरएच के अगेंस्ट भी 17 विकेट है। लास्ट तीन मैचों में आप देखें यहाँ पे 21 रन एक विकेट, एक विकेट, इक्यासी रन एक विकेट। तो नारायण अगर आज के मैच में अगर बैटिंग से भी फ्लॉप हो जाता है तो भी बॉलिंग का भी बढ़िया बैकअप है। तो नारायण पे गाइस ये बात नहीं बनती कि इसको रखना है कि नहीं रखना, इस पे ये बात है कि इसको कप्तान वाइस कप्तान बनाए कि नहीं बनाए, वो अपन जब फाइनल टीम दिखाऊंगा ना आपको तब बता दूंगा। इसके अलावा रसेल फास्ट बॉलर है, रसेल का भी एसआरएच के अगेंस्ट आप देखिए 17 मैच 20 विकेट, साथ में 305 रन। लास्ट तीन मैचों में भी आप देखिए अच्छी खासी बॉलिंग करा रहा है, 12 रन दो विकेट, एक विकेट, 24 रन दो विकेट। और इसके अलावा रमनदीप सिंह मुझे उतना ज्यादा क्वालिटी प्लेयर लग नहीं रहा, क्योंकि एज ए बॉलर ही नहीं रखना है इसको, आपको एज ए बैटर ही रखना है, क्योंकि बैटिंग से ही पॉइंट दे रहा है। और लास्ट तीन मैचों में बनाए 17 25। तो यहाँ पर गाइस आज के मैच में ये दो ऑलराउंडर आपकी टीम में होने ही चाहिए, एक तो सुनील नारायण प्लस रसेल, ये दोनों गाइस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली रख लेना, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग सब करते हैं प्लेयर, फील्डिंग भी जबरदस्त करते हैं, तो पक्का से आपको रख लेना। अब गाइस सबसे बड़ा कंफ्यूजिंग वाला जो पार्ट है ना वो एसआरएच के ऑलराउंडर है, क्योंकि शाहबाज अहमद की फॉर्म अगर आप देखोगे तीन चार मैचों से उतनी जबरदस्त चल नहीं रही थी, पर आरआर वाले क्वालिफायर टू मैच में इसकी फॉर्म आ गई और इसने विकेट निकाल के दिए तीन, साथ में अठारह रन। बट केकेआर के अगेंस्ट इसको अभी तक विकेट मिला नहीं है, छह मैच खेले इसने 59 रन बनाए खाली दस के एवरेज। और विकेट की बात करूं तो एक भी विकेट नहीं मिला इसको केकेआर के अगेंस्ट अभी तक। इस मैदान पे चार मैच छह विकेट है, तो थोड़ा सा शाहबाज अहमद को क्या है, ये वाला मैदान सूट कर रहा है। तो अगर आज के मैच में भी एसआरएच बाद में बॉलिंग करता है सेकंड इनिंग में, तो कहीं ना कहीं आज के मैच में भी बैटर पिक हो सकता है अगर सेकंड इनिंग में करता है। और नीतीश रेड्डी की बात करूं, इसकी थोड़ी सी फॉर्म अभी लास्ट दो मैचों से खराब हुई है, चौदह रन बनाए खाली, और इस मैदान पे दो मैच खेले केवल बीस रन बनाए, दस की एवरेज। अब गाइस सबसे बड़ा पॉइंट उठता है गाइस आज के मैच में बॉलिंग सेक्शन से अपन किसको पिक करके चले। बॉलिंग सेक्शन में देखिए गाइस आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन है, वरुण चक्रवर्ती, मिशेल स्टार्क, हर्षित राणा और वैभव अरोरा। वरुण चक्रवर्ती की फॉर्म गाइस ठीक ठाक चल रही है, लास्ट तीन मैचों में सात विकेट है, तो ये तो आज के मैच का इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि काफी अच्छा स्पिनर है और इस पिच पे स्पिनर्स के लिए मदद भी काफी है, तो ये तो डेफिनेटली पिक होगा। और इस मैदान पे छह मैच सात विकेट है, जबरदस्त प्लेयर है। Mitchell Starc fast bowler, last match में तीन विकेट लेकर आया और जब बड़ा मैच होता है ना ये प्लेयर जबरदस्त करता है। हर्षित राणा लास्ट तीन मैचों में छह विकेट, एसआरएच के अगेंस्ट तीन मैच पांच विकेट है। और वैभव अरोरा की थोड़ी सी फॉर्म खराब है बट लास्ट तीन मैचों में एक विकेट।
तो गाइस अभी मैं आपको वैसे केकेआर की बॉलिंग में बड़ा कंफ्यूजन है, वैसे सबसे अच्छे बॉलर तो वरुण चक्रवर्ती, हर्षित राणा है, बट स्टार्क भी अब लिस्ट में जुड़ गया है, क्योंकि जब ऐसा मैच होता है ना बड़ा, वहां पे ये काफी अच्छा करता है स्टार्क फाइनल जैसे मैच में। और वहीं एसआरएच की बात करूं तो पैट कमिंस, भुवनेश्वर कुमार, नटराजन, जयदेव उनादकट है, बट मेरे अकॉर्डिंग कमिंस को आज के मैच में डेफिनेटली रखना, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों साइड से आपको पॉइंट देने वाला है, इंपॉर्टेंट मैच है। भुवनेश्वर कुमार अभी लास्ट तीन मैचों से थोड़े फ्लॉप चल रहे हैं, फॉर्म खराब हुई है। नटराजन ठीक ठाक कर रहा है, उनादकट की भी थोड़ी फॉर्म खराब हुई है, पर नटराजन का रिकॉर्ड केकेआर के अगेंस्ट अच्छा है, नौ मैच खेले पंद्रह विकेट लिए। केकेआर की तरफ से इंपैक्ट प्लेयर गाइस आज के मैच में कौन कौन हो सकते हैं, वो है सुधाकर रॉय, मनीष पांडे, के श्रीकर भरत, नीतीश राणा और रथवर्ड। मुझे लग रहा है इंपैक्ट प्लेयर के रूप में तो आपको नीतीश राणा खेलता हुआ दिख सकता है, और नीतीश राणा का रिकॉर्ड अच्छा है गाइस इस मैदान पे 46 का एवरेज है, तो जो भाई ग्रैंड लीग खेल रहा है ना वो नीतीश राणा को भी नोटेट कर लेना, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है आज के मैच के लिए। एसआरएच के इंपैक्ट प्लेयर है उमरान मलिक, सनवीर सिंह, फिलिप्स और मयंक मरकांडे। अब देखिए गाइस आपको थोड़ा सा प्लेयर बैटल बता देता हूं जिससे आप आज के मैच में एक बड़ा प्लेयर ड्रॉप कर पाओगे। तो श्रेयस अय्यर, जिसको मैं आज के मैच का पंट प्लेयर बता रहा हूं, बट ये थोड़ा रिस्की रडार पे भी रहेगा। किसके रहेगा? भुवनेश्वर कुमार 49 बॉल्स में तीन बार आउट कर चुका है भुवनेश्वर कुमार को, बैटल आप देख सकते हैं। इसके अलावा जयदेव उनादकट भी पंद्रह बॉलों में दो बार आउट कर चुका है। रिंकू सिंह को नटराजन बहुत परेशान करता है, चौबीस बॉलों पे गाइस तीन बार आउट कर चुका है रिंकू सिंह को। तो अगर आप ग्रैंड लीग में ड्रॉप करना चाहते हो कर सकते हो। वेंकटेश अय्यर को भी नटराजन ग्यारह बॉलों पे दो बार आउट कर चुका है। तो नटराजन रिंकू सिंह और वेंकटेश अय्यर दोनों के अगेंस्ट में हैं, आप ये बैटल आराम से यहाँ पे देख सकते हो, कहीं ना कहीं रिस्की है। इसके अलावा सुनील नारायण को जयदेव उनादकट और भुवनेश्वर कुमार भाई तीन बार दो बार आउट कर चुके हैं। तो सुनील नारायण मुझे लग रहा है बैटिंग से आज के मैच में हो सकता है फ्लॉप हो जाए, पर बॉलिंग से जरूर विकेट निकाल के दे सकता है। अभिषेक शर्मा को रसेल नौ बॉलों पे दो बार और राहुल त्रिपाठी को भी रसेल अब तक चार बार आउट कर चुके हैं। तो रसेल कहीं ना कहीं अभिषेक शर्मा और त्रिपाठी के पीछे पड़ा है और नटराजन आप देख सकते हैं, ये सारे प्लेयर कहीं ना कहीं रिस्की डरार पे। केकेआर के आज के मैच में कोई चेंज करेगा? देखिए इतना बड़ा प्रेशर वाला मैच है, मुझे नहीं लगता केकेआर की साइड से कोई चेंज होने वाला है। यहाँ पे ये सारे प्लेयर है, अगर कुछ भी चेंज होता है गाइज मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे जरूर बताऊंगा, वहां पे एक्टिव रहना या लाइव स्ट्रीमिंग में आपको बता दूंगा। एसआरएच की तरफ से सारे प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, पर इनमें से मुझे नहीं लगता गाइज यहाँ पे कोई ज्यादा बड़ा बदलाव होने वाला है। अब गाइज सबसे बड़ा पॉइंट उठता है कि भाई आज के मैच की फाइनल टीम क्या बनाए, जिस टीम के साथ अपन आज के मैच में विन कर जाए। तो गाइज मैंने आपके लिए दो टीम बनाई है आज के मैच की, क्योंकि बहुत सारे भाई कहते हैं भाई एक टीम मत दिखाया करो, दो दिखाया करो, दूसरी थोड़ी रिस्क दिया करो, क्योंकि सेफ टीम आजकल उतनी अच्छी विनिंग नहीं कराती, इसलिए। और साथ में गाइज इस वीडियो पे मैंने आपको बीस हजार लाइक्स का टारगेट दिया था, अब देखिए आईपीएल का फाइनल मैच है, भाई के लिए आप इतना तो कर ही सकते हो। इस लाइक तक आपको ज़रूर पहुँचना है। अभी आपको कम दिख रहे होंगे, पर हर जना लाइक करेगा तो अपन डेफिनेटली वहाँ तक पहुँचेंगे। और साथ में गई थी sure expert support YouTube channel को आप पक्का से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, दबा देना। क्योंकि गाइज़ इस वाले मैच में भी मैं लाइव स्ट्रीमिंग करूँगा, वहाँ पे स्पेशल गिव अवे भी है। वो उन्हीं लोगों को मिलेगा जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ होगा। और अब इसके बाद वर्ल्ड कप स्टार्ट होने वाला है तो वहाँ पर भी गाइस ज़बरदस्त आपको विनिंग रहेगी तो पक्का से सब्सक्राइब करके रखना क्योंकि बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। साथ में आज के मैच में कप्तान, वाइस कप्तान किसको बनाना है और क्या प्रश्न है गिव अवे का, ये सब चीज़ें अब आने वाली है। तो सबसे पहले आपको टीम दिखा देता हूँ। विकेट कीपर में हेनरिच क्लासन को गाइस मैंने यहाँ पे रखा है क्योंकि तो इंपॉर्टेंट पिक था। बैटिंग सेक्शन में ट्रेविस हेड, श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, राहुल त्रिपाठी, चार बैटर मैंने रखे। ऑलराउंडर में रखा है सुनील नारायण, अभिषेक शर्मा, रसेल और पैट कमिंस। और बॉलिंग सेक्शन में रखा है वरुण चक्रवर्ती और टी नटराजन। बट इस वाली टीम में आप क्या कर सकते हैं, वेंकटेश अय्यर को यहाँ पे ड्रॉप करके दूसरा प्लेयर ले सकते हैं यहाँ से बॉलिंग सेक्शन से, चाहे वो स्टार्क हो सकता है, स्टार गाइस काफी अच्छा बॉलर आज के मैच में साबित हो सकता है, या फिर हर्षित राणा। तो ये तो गाइस देखिए सेफ टीम थी जो एज ए यूज कर सकते हो, बट आपको दूसरी टीम भी दिखा रहा हूँ, वो काफी ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी जबरदस्त टीम है। इस टीम में गाइस मैंने क्या करा है, विकेट कीपर से क्लासन को ड्रॉप कर दिया, गुरबाज को रख लिया। मान लो क्लासन आज के मैच में फ्लॉप हो जाता है तो गुरबाज भी कहीं ना कहीं एक अच्छा हिटर है, अटैकिंग खेल सकता है। बैटिंग सेक्शन में मैंने ट्रेविस हेड को रखा है और यहाँ पे रखे हैं गाइस मैंने, आप देखिए इतने सारे ऑलराउंडर छह, कौन कौन से, सुनील नारायण, अभिषेक शर्मा, रसेल और पैट कमिंस। ये चारों को तो रखना ही रखना है क्योंकि तो बैटिंग प्लस बॉलिंग सब करते हैं और चारों बहुत ही ज्यादा अटैकिंग है। यहाँ पे रखा है शाहबाज अहमद और नीतीश रेड्डी को। नीतीश रेड्डी भी गाइस कहीं ना कहीं अच्छी बैटिंग कर सकता है और शाहबाज अहमद ने लास्ट मैच में जबरदस्त बॉलिंग की थी, विकेट निकाल के भी दिए थे, तो ये कहीं ना कहीं डिफरेंशियल है। और बॉलिंग सेक्शन में मिशेल स्टार्क, हर्षित राणा और भुवनेश्वर कुमार। तो ये वाली टीम अगर आप देखोगे ना तो ये हाईली थोड़ी रिस्की है, बट आप इसको एक यूज कर सकते हैं, एक बढ़िया टीम साबित हो सकती है क्योंकि इस वाली टीम में आप देखिए स्टार्क है, हर्षित राणा है, भुवनेश्वर कुमार है, तीनों डिफरेंशियल पे क्या, नीतीश रेड्डी यहाँ पे डिफरेंशियल है, शाहबाज अहमद डिफरेंशियल है और गुरबाज डिफरेंशियल। तो ये वाली टीम भी आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा आज के मैच में कप्तान वाइस कप्तान किसको बनाना है, उससे पहले गाइज आपने My11Circle ऐप के इस ऑफर का फायदा नहीं उठाया तो गाइज आपके पास लास्ट मौका है, अब भी उठा लेना। फोर्टी नाइन रुपीज की मेगा ग्रैंड लीग है जो आपको केवल एक रुपए में मिल जाएगी अगर आप मेरे स्पेशल लिंक से जाके डाउनलोड करते हो, जो डिस्क्रिप्शन और comment पे मैंने टॉप पे पिन किया हुआ है। और डाउनलोड करने के एक घंटे के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना है तो आपको 49 की मेगा एक रुपए में मिल जाएगी, वो भी पांच टीम मतलब केवल आपको पांच रुपए लगाने हैं, पांच टीम के साथ आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपने पहले से डाउनलोड कर रखा है तो अपने फ्रेंड रिलेटिव का मोबाइल लीजिए, उससे जाके डाउनलोड करके ज्वाइन कर लेना। पक्का से गाइस कोई भी भाई मिस मत करना My11Circle ऐप के इस ऑफर को। आज के मैच में कप्तान वाइस कप्तान की अगर मैं चॉइस की बात करूं तो सुनील नारायण सबसे बेटर चॉइस है, दूसरी चॉइस क्लासन की निकल के आती है, तीसरी है ट्रेविस हेड। बाकी गाइस मैं फाइनली किसको बनाऊंगा वो टॉस के बाद अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा या फिर लाइव स्ट्रीमिंग में बता दूंगा। तो KKR vs SRH IPL final match detail preview guys यहीं खत्म होता है। और आज के मैच का फ्री गिव अवे का प्रश्न है, कौन सा बैट्समैन आज के मैच में सबसे ज्यादा रन बनाएगा? आंसर आप comment सेक्शन में जाके दे सकते हैं जिसको आंसर देना है। और गाइज मेरा वीडियो फुल इंफॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस से था, और आप लोगों ने हमेशा की तरह इस वीडियो को भी इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जाते जाते वीडियो लाइक कर जाना, चैनल सब्सक्राइब कर जाना, और जो प्यार आपने अभी दिखाया है वैसा ही प्यार आपको वर्ल्ड कप में भी दिखाना है, और ऐसे ही प्यार करते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।